हे गाइस, मेरा नाम है Pinky Sharma और आज मैं आपके लिए एक शानदार रेसिपी लेके आई हूँ, सोया चिल्ली, जो कि मिनटों में बन जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ बड़े से एक बर्तन में सोया चंक्स को ले लिया है। आप कोई सा भी सोया चंक्स यहाँ पे ले सकते हो। मैंने पानी बॉईल किया है। पानी यहाँ पे अच्छे से हमको बॉईल कर लेना है। उसके अंदर हमें सॉल्ट ऐड करना है और ये सोया चंक्स को इसमें ऐड कर देना है। एक मिनट के लिए अच्छे से हमें बॉईल कर लेना है। जो इस सोया चंक्स के अंदर एक अजीब सा स्मेल रहता है वो निकल जाएगा और ये फिर खाने में भी अच्छा लगेगा। इसमें सॉल्टी टेस्ट आ जाएगा। देखिए ये फूल के रेडी हो चुका है। मैं इसमें से पानी में से इसको अलग कर देना है और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। देखिए, और अभी मैं इसको ठंडे पानी से एक बार अच्छे से वॉश कर लूँगी। ये जल्दी ठंडा हो जाएगा और हमें दोनों हाथों की हेल्प से इस तरीके से पानी इसका अलग कर लेना है सोया चंक्स का। और ये बहुत ही इजी है, मिनटों में बन जाता है। आप इसे इजीली घर पे बना सकते हो और सोया चंक्स हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। इस तरीके से मैं इसका पानी अलग कर लूँगी और ये मेरा रेडी हो चुका है। मैं इसके लिए कुछ वेजिटेबल्स कट कर लूँगी। मैंने यहाँ पे ऑनियन लिया है। मैं इस तरीके से स्लाइस में कुछ कट करूँगी। देखिए इस तरीके से हमें स्लाइस निकाल लेना है ऑनियन का। और इसी तरीके से मैं यहाँ पे कैप्सिकम को भी कट कर लूँगी। मैंने येलो कैप्सिकम लिया है, रेड कैप्सिकम, ग्रीन कैप्सिकम और एक टमाटो भी लिया है। इस तरीके से स्लाइस में सबको कट कर लेना है। इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है और बहुत ही अच्छा ये सोया चिल्ली बनके रेडी होता है। आप ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगा। देखिए इस तरीके से मैंने सारा सब्जियां कट करके रख लिया है और आप ये पहले से भी सब रेडी करके रख सकते हो। ऐसे स्लाइस में मैंने एक जैसा ही सबको कट किया है। टमाटो को भी मैं यहाँ पे कट कर लूँगी इस तरीके से और सारा सब्जी कट होके रेडी हो गया है। अभी यहाँ पे मैंने ये गार्लिक और जिंजर का पेस्ट बनाया है, मैं इसमें वो ऐड कर दूंगी। कुटा हुआ काली मिर्च ऐड कर दूंगी, रेड चिल्ली पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा सा हमें इसमें सॉल्ट ऐड करना है स्वाद के अनुसार। ध्यान रहे सॉल्ट हमने बॉईल करते समय भी डाला था। और इसमें दही ऐड कर देना है बड़े दो चम्मच। और मैं इसमें मैदा ऐड कर रही हूँ कोटिंग के लिए। और अभी हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मैंने जो इसमें पेस्ट ऐड किया है जिंजर गार्लिक का, आप ज़रूर से ये ऐड करें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। देखिए यहाँ पे सोया चंक्स रेडी हो चुका है। हमें कुछ टाइम के लिए रेस्ट पे रखना है।
यहाँ पे ये रेडी हो गया है और मैं अभी इसको फ्राई कर लूँगी। ऑयल गर्म हो गया और मैंने इसमें फूड कलर ऐड किया है। अगर आपके पास है तो थोड़ा फूड कलर ऐड कीजिए, वरना कश्मीरी रेड चिल्ली पाउडर आप ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा कलर आएगा। इसमें थोड़ा थोड़ा रेड कलर आएगा, काफ़ी अच्छा लगता है वो। और अभी इनको इस तरीके से एक एक इसमें ऐड करेंगे ऑयल में और फ्राई कर लेंगे। लुक एट this, कितना अच्छा कलर आया है ना। और अभी हमें फ्राई करना है, ये ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, ओनली दो तीन मिनट के अंदर फ्राई हो जाएगा ये। देखिए हो गया, मैं इसको अलग निकाल के रेडी कर लूँगी। लुक एट दिस, कितना अच्छा लग रहा है ना। और आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हो, पकौड़े के जैसे इस तरीके से भी खा सकते हो, बट हमें इसमें भी आगे बहुत कुछ करना है। इसका एक सॉस बना के रेडी करना है, उससे तो इसमें और अच्छा टेस्ट आता है। देखिए सोया चंक्स बन के रेडी हो गया है। लुक एट दिस, कितना अच्छा लग रहा है। मैंने यहाँ पे पैन लिया है, उसमें ऑयल ऐड किया है, रिफाइंड ऑयल का मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ। फाइन चॉप किया हुआ गार्लिक है, दो ग्रीन चिल्ली है स्लाइस में कट हुआ। इनको हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है, फ्राई कर लेना है। और अभी इसमें हमें अपना ऑनियन ऐड करना है। ये हमें हाई फ्लेम पे ही करना है सबको। कैप्सिकम इसमें ऐड कर दे कर देना है, ग्रीन कैप्सिकम, रेड कैप्सिकम मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और हाई फ्लेम फ्लेम पे हमें ये चलाते रहना है। इसमें मैं अभी येलो कैप्सिकम ऐड कर दूंगी। इसी तरीके से सारी सब्जी ऐड करके हमें फ्राई कर लेना है कुछ टाइम के लिए। और हमें हाई फ्लेम पे ही रखना है, स्लो पे नहीं पकाना है। टमाटो मैंने ऐड किया और इसको बहुत ही हल्का कुक करना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। सब्जियों में क्रंच होना चाहिए, तभी माउथ में जाए तो अलग ही एक अच्छा टेस्ट आए। सब्जियां यहाँ पे रेडी हो चुकी हैं। मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी, कुछ सॉस भी मुझे इसमें ऐड करना है। मैंने यहाँ पे कुटा हुआ काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है। स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। मिक्स कर लीजिए अच्छे से। मैं यहाँ पे टमाटो केचप ऐड कर रही हूँ। डार्क सोया सॉस मैंने ऐड किया है। और इसमें अभी ऐड करेंगे विनेगर और अभी इसमें ऐड करेंगे रेड चिल्ली सॉस। इन सबको कर लीजिए अच्छे से मिक्स। कुछ टाइम के लिए हमें ये पका लेना है। सब्जियों के अंदर सारी सॉस का टेस्ट आना चाहिए, फ्लेवर आना चाहिए। इस तरीके से हमको पका लेना है इसको।
ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, लुक एट दिस। यहाँ पे हमारी सब्जियाँ रेडी हो गई हैं और मैं अभी अपना सोया चंक्स इसमें ऐड कर देना है। फ्लेम को यहाँ पे लो ही कर लेना है, फास्ट पे नहीं रखना है यहाँ पे। और इस तरीके से मैंने ऐड कर लिया है और इन्हें अभी मिक्स कर लीजिए और गरम गरम खाइएगा। बिलीव मी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और सबको पसंद आएगा आपकी फैमिली में। तो आप पक्का संडे को ये बना रहे हो, बहुत ही ईजी है यार, मिनटों में बन के रेडी हो जाता है। ज़रूर से बनाइएगा आप। और अभी मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करूँगी। कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है ना, सॉस ही बिल्कुल ही। हरा धनिया ऐड कीजिए, कर लीजिए अच्छे से मिक्स। लुक एट दिस, कितना अच्छा लग रहा है ना ये। अभी हम प्लेटिंग कर लेते हैं इसका। ये बनके बिल्कुल ही रेडी हो चुका है। अभी आप खाइए गर्मा गर्म और अपनी फैमिली को खिलाइए। संडे को ज़रूर से बनाइएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो ज़रूर से एक लाइक कीजिएगा। देखिए बिल्कुल ही बन के रेडी हो गया है। हो रहा है ना आपका भी खाने का मन?
ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनी थी सोया चिल्ली। आप ज़रूर से बनाइएगा, आपको पसंद आएगी और आपकी फैमिली में सबको पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you for watching.